नमस्कार, मैं हूं देवांजलि मोइत्रा। केंद्रीय मंत्री Giriraj singh ने एक बार फिर से जनसंख्या नियंत्रण कानून की पैरवी की। गिरिराज सिंह ने यह पैरवी विश्व जनसंख्या दिवस के दिन की। केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने कहा कि बढ़ती जनसंख्या भारत के लिए चुनौती है। अगर हमें विकसित राष्ट्रों के साथ खड़े होना है तो हमें जनसंख्या नियंत्रण कानून लाना होगा। एक सख्त अधिनियम जो इस देश में सभी के लिए लागू हो, चाहे वे किसी भी धर्म का पालन क्यों ना करते हो।
11 जुलाई पूरी दुनिया जनसंख्या दिवस के रूप में मनाने का काम करते हैं। कभी जनसंख्या एसेट होता है, कभी लायबिलिटीज के रूप में भी देखते हैं। आज भारत के लिए जनसंख्या विस्फोट एक तरह से अब इस पर नियंत्रण करने की आवश्यकता है, क्योंकि हमारी आबादी जिस कदर बढ़ रही है, पूरी दुनिया की आबादी का हम लगभग 18% से ऊपर हो गए हैं। जमीन हमारे पास पूरी दुनिया का मुश्किल से 2% बच गया है, पानी 4% बच गया है। जो प्रति वर्ष पानी का जो लेयर है वो गिर रहा है। आज हमारा बगल का देश चाइना अगर 79 में जनसंख्या नियंत्रण कानून नहीं लाया होता तो 60 करोड़ आबादी आज उसके ऊपर होते। आज उसके विकास का मूल मंत्र अगर है तो जनसंख्या नियंत्रण। इसलिए भारत में भी जरूरी है। बढ़ती हुई आबादी हमारे लिए एक चुनौती के रूप में हो गया है। अगर हम दुनिया में ऊंचाई पर जाना चाहते हैं, विकसित राष्ट्रों के साथ खड़ा होना चाहते हैं, तो हमें जनसंख्या नियंत्रण कानून लाना होगा। एक ऐसा कड़ा कानून जो देश में सब पे लागू हो, चाहे वो किसी धर्म को मानने वाले हो। मैं इतना ही आज लोगों से प्रार्थना करूंगा कि जनसंख्या नियंत्रण कानून राजनीतिक ना बनाएं, धर्म से ना जोड़ें। ये अगर जोड़ें तो केवल केवल भारत के विकास से जोड़ें। संसाधन सीमित है, जनसंख्या विस्फोट है। अगर हमें भी विकास के रास्ते पर जाना है तो एक कड़ा कानून बनाने की जरूरत है।